Hello everyone, welcome to Royal Study. Friends, आज के इस वीडियो में हम MP Current Affairs 2019 का मई माह का जो करंट अफेयर है वो डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम जो कि एमपी जो कि करंट अफेयर की सीरीज़ है हमारी, इसमें हम जनवरी से अप्रैल तक ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। यदि आपको आपने वो वीडियो नहीं देखे तो आप डिस्क्रिप्शन में और जो कि आई बटन दोनों जगह उसकी लिंक आपको मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप जनवरी से अप्रैल तक के वीडियो देख सकते हैं करंट अफेयर के। और यहाँ पे हम मई माह का जो करंट अफेयर डिस्कस करेंगे, इसमें हम आईएमपी फैक्ट और प्लस पीडीएफ फाइल भी आपको इसकी मिल जाएगी। यदि आपने ये वीडियो पूरा देख लिया तो इससे बाहर आपका एक भी पॉइंट नहीं जाएगा, पूरा यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा मई 2019 का। मई और जनवरी से मई तक का आप पूरा कंप्लीट देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके, और मई का यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। उससे बाद में हम आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। यदि आप एमपी पुलिस एसआई कांस्टेबल 2019 की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए आपको सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल की दोनों की टेस्ट सीरीज़ मिल जाएगी। बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज़ यहाँ पे आपको मिल जाएगी ताकि आपकी जो तैयारी है और अच्छी हो जाए, आपकी प्रैक्टिस हो जाए, तैयारी हो जाए और आपको जो कि उसका एक्सपीरियंस हो जाए पूरा सेट लगाने का कि कैसे पेपर कितने टाइम में, टाइम का भी आपको बहुत इश्यू होता है पेपर सोल्व करने में, तो वहाँ पे आपका पूरा जो कि ये टेस्ट सीरीज़ अगर आप परचेस कर लेते तो पूरा इससे बिल्कुल आपका पता चल जाएगा कि आप कहाँ कहाँ जो मिस्टेक हो रही है, टाइम मेंटेन हो रहा है नहीं हो रहा है, पूरी आपको जानकारी यहाँ से मिल जाएगी। तो यहाँ से आप जो कि इस टेस्ट सीरीज़ को परचेस कर लीजिए। तो परचेस कैसे करना है, यहाँ पे देखिए आप परीक्षा ऐप जो कि आपको दिखाई दे रहा है जी, ये परीक्षा ऐप इसको इंस्टॉल करना है, डाउनलोड करना है। गूगल प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिएगी, वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिए और फिर इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद में आपको ये हमारे कूपन कोड यूज करना है R O Y J G O V four zero. अगर आप ये कूपन कोड अगर आप यूज करते हैं तो आपको अभी चालीस परसेंट का पूरा डिस्काउंट मिल रहा है। यहाँ पे एमपी कांस्टेबल और एसआई दोनों की जो टेस्ट सीरीज़ खरीदने के लिए अभी आपको चालीस परसेंट का पूरा डिस्काउंट मिल रहा है। तो यहाँ पे आप टेस्ट सीरीज़ जल्दी से परचेस कर लीजिए क्योंकि आपकी एग्ज़ाम भी पास आने वाली है, तो यहाँ पे लग जाइए जल्दी से प्रैक्टिस पे। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं जी। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपके मोबाइल पर आपको मिल जाए। तो चलिए देर न करते हैं, हम स्टार्ट करते हैं जी। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है करंट अफेयर का आज का मई 2019 की कि तीन दिवसीय शेक्सपियर फेस्टी जो कि फेस्ट शेक्सपियराना का आयोजन कहाँ हुआ है। तो तीन दिवसीय जो शेक्सपियर फेस्ट शेक्सपियराना का जो आयोजन हुआ है वो हुआ है, देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिले हैं चार ऑप्शन, भोपाल, इंदौर, उज्जैन, जबलपुर। तो इसका जो आयोजन हुआ है वो हुआ है भोपाल में। कहाँ हुआ है? भोपाल में इसका जो कि आयोजन हुआ है जी। आईएमपी फैक्ट इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो क्लब लिटराटी एक बार फिर दुनिया के बेहतरीन English play writer William Shakespeare के जन्म दिवस को भोपाल शेक्सपियर फेस्टिवल के रूप में आयोजित करने जा रहा है। तो ये जो कि आयोजित हो चुका है, हम बाद में करंट अफेयर कंप्लीट कर रहे हैं इसलिए। तीस अप्रैल से दो मई तक चलने वाले इस फेस्टिवल में शहर की अलग अलग जगहों पर शेक्सपियर को याद किया जाएगा। तो तीस अप्रैल से दो मई तक ये चला था।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्कूल गेम्स में कौन सा राज्य 403 पदकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा है? तो यहाँ पे देखिए आपको चार ऑप्शन मिलते हैं इसके लिए, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान। तो स्कूल गेम्स में जो कि राज्य आपका रहा है जो 403 पदकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा है वो रहा है आपका मध्य प्रदेश। जी हाँ, मध्य प्रदेश जो राज्य है 403 पदकों के साथ तीसरे नंबर पर रहा है स्कूल गेम्स में। तो यहाँ पर आपका मध्य प्रदेश राइट आंसर है। इसके बारे में हम I M P fact discuss कर लेते हैं। जी S G F I, G S G F I ने चौंसठवें नेशनल स्कूली गेम की ओवरऑल मेडल जो कि मेडल टैली जारी की है, जिसमें जो कि मध्य प्रदेश एक सौ चौंसठ स्वर्ण, एक सौ तीन रजत और एक सौ छत्तीस कांस्य समेत कुल चार सौ तीन पदकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा है। तो यहाँ पे एक सौ चौंसठ स्वर्ण पदक मिले हैं, एक सौ तीन रजत पदक और एक सौ छत्तीस कांस्य पदक जो कि और टोटल जो हो गया वो चार सौ तीन पदकों के साथ तीसरे स्थान पर जो रहा है वो किस में रहा है, एस जी एफ आई जो कि उसकी चौंसठवें नेशनल स्कूली गेम्स में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। एंड दिल्ली टॉप पर रहा है, सबसे टॉप पर इसमें कौन रहा है, दिल्ली रहा है। चौंसठवें नेशनल गेम्स में कुल चौवालीस टीमों ने भागीदारी की थी। तो यहाँ पे देखिए चौवालीस टीमों ने भागीदारी की थी और सबसे फर्स्ट पे दिल्ली रहा है, तीसरे नंबर पर मध्य प्रदेश का स्थान चार सौ तीन पदकों के साथ। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन का। हीट एक्शन प्लान व रिसर्च के लिए प्रदेश में किसका जो कि प्रदेश से किसका चयन हुआ है? तो हीट एक्शन प्लान और रिसर्च के लिए जो हुआ है, देखिए चार ऑप्शन आपको मिले हैं, भोपाल, इंदौर, सागर, राजगढ़। तो हीट एक्शन प्लान व रिसर्च के लिए जो चयन हुआ है वो हुआ है सागर का। जी हाँ, सागर का चयन हुआ है हीट एक्शन प्लान व रिसर्च के लिए। चलिए यहाँ पे I am P practice के बारे में हम देख लेते हैं। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ जो कि पब्लिक हेल्थ गांधीनगर गुजरात ने मध्य प्रदेश में हीट प्लान जो कि एक्शन प्लान व रिसर्च के लिए सागर का चयन किया है। तो किस स्थान का चयन किया? सागर का चयन किया है। और किसने किया? Indian Institute of Public Health Gandhinagar Gujarat ने। टीम मई से जून माह तक शहर में अत्यधिक गर्मी यानी हीट ग्रोथ से होने वाली मौतों व उनको रोकने के उपायों पर रिसर्च करेगी। तो जो अत्यधिक गर्मी पड़ती है और यहाँ पे जो कि हीट ग्रोथ से होने वाली जो मौतें हैं इनको रोकने के लिए उनके रिसर्च है उस उन पर उपायों का रिसर्च करेगी। जी आई आई पी एच जी की टीम सागर में बुंदेलखंड जो कि मेडिकल कॉलेज है के पी एच जो कि पी एस एम विभाग व नगर निगम के साथ मिलकर काम करेगी। तो जो ये टी, ये जो टीम है ये बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज और पी एच एस विभाग जो होता है वो नगर निगम के साथ मिलकर दोनों के तीनों के साथ मिलकर काम करने वाली हैं। अहमदाबाद को दो हज़ार तीन में देश के पहले हीट एक्शन प्लान के लिए चुना गया था। तो पहला जो चुना गया था हीट एक्शन प्लान के लिए अहमदाबाद को चुना गया था दो हज़ार तेरह में। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना होगा। अब मध्य प्रदेश के सागर जो कि जिले का चयन हुआ है इस जो कि हीट एक्शन प्लान व रिसर्च के लिए।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, सिलिकोसिस की निगरानी के लिए राज्य स्तरीय समिति का गठन कहाँ किया गया है? तो सिलिकोसिस की निगरानी के लिए जो किया गया है, देखिए चार ऑप्शन आपको मिले हैं, मध्य प्रदेश, झारखंड, दिल्ली, राज जो कि महाराष्ट्र। तो यहाँ पे सिलिकोसिस जो कि कोशिश की निगरानी के लिए जो समिति का गठन किया गया है मध्य प्रदेश में किया गया है। यहाँ पर हम आईएमपी फैक्टर डिस्कस कर लेते हैं। प्रदेश में सिलिकोसिस बीमारी की निगरानी के लिए अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव श्रम विभाग की अध्यक्षता में राज्य स्तरीय समिति का गठन किया गया है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है कि सिलिकोसिस जो कि निगरानी के लिए जो राज्य स्तरीय समिति का गठन हुआ है मध्य प्रदेश में हुआ है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पांचवें राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो पांचवें वित्त आयोग राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष देखिए आर के शुक्ला, हिम्मत कोठारी, बाला बच्चन, पीचे शर्मा। तो यहाँ पे पांचवें राज्य वित्त आयोग के जो अध्यक्ष बने वो बने हिम्मत कोठारी। जी हाँ, हिम्मत कोठारी, बी ऑप्शन बिल्कुल आपका राइट आंसर है। पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष जो बने हिम्मत कोठारी जी बने हैं। पांचवें राज्य वित्त आयोग का गठन कर पूर्व मंत्री कोठारी को अध्यक्ष बनाया गया। तो इसके पहले भी यही थे तो और अभी इनको भी बनाया गया है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है। पूछा जाएगा चौथे राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो ये उनके अध्यक्ष भी हिम्मत कोठारी ही थे। और पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, वो भी हिम्मत कोठारी ही है। तो यहाँ पे बिल्कुल भी इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन से शहर के स्कूलों स्कूल ने दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जीता है? तो कौन सा शहर है जिसके स्कूल ने दादा साहब फाल्के जो कि पुरस्कार जीता है? तो देखिए भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर। तो यहाँ पर राइट आंसर है आपका भोपाल। भोपाल जो भोपाल शहर का जो स्कूल ने दादा साहब फाल्के जो पुरस्कार है वो जीता है। तो आईएमपी फैक्ट यहाँ पे देख लेते हैं हम इसके बारे में। ग्वालियर ग्लोरी हाई स्कूल जो कि ने फिल्म जुनून जिद से जीत तक के लिए नौवा दादा फा जो कि साहब फाल्के जो कि पुरस्कार फिल्म पुरस्कार जीता है। तो यहाँ पे देखिए आपको कंफ्यूजन करने के लिए क्वेश्चन दिया हुआ है भोपाल, बट इसका राइट आंसर रहेगा ग्वालियर। जी कौन से शहर ने स्कूल में दादा साहब फाल्के पुरस्कार जीता है? तो ये ग्वालियर बिल्कुल आपका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट दे रखा है, बट वो कंफ्यूज करने के लिए आपको दे रखा है, यदि आपका माइंड सेट करने के लिए, यदि आपको याद है या नहीं है इसलिए। या इसका राइट आंसर रहेगा डी ऑप्शन बिल्कुल राइट, ग्वालियर इसका राइट आंसर है। जी फिल्म स्कूल स्टूडेंट कैटेगरी के अंतर्गत प्रदर्शित की गई है। तो यहाँ पे देखिए ग्वालियर ग्लोरी हाई स्कूल जो है इसने फिल्म जुदू फिल्म जो कि जुनून जिससे जीत तक के लिए नोवा जो कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार जीता है। तो नोवा जो जीता है वो ग्वालियर ने जीता है। तो यहाँ पे आपका ग्वालियर राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। डॉक्टर आकांक्षा रितेश को इंटरनेशनल अवार्ड किस देश की यूनिवर्सिटी के द्वारा दिया गया है? तो ये दिया गया है देखिए थाईलैंड, म्यांमार, अमेरिका और बैंकॉक। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो है आपका थाईलैंड। जी हाँ, डॉक्टर आकांक्षा रितेश को इंटरनेशनल अवार्ड जो कि थाईलैंड की यूनिवर्सिटी के द्वारा दिया गया है। तो यहाँ पे इनके बारे में आईएमपी फैक्ट हम डिस्कस कर लेते हैं। शिक्षाविद प्रोफेसर डॉक्टर आकांक्षा रितेश को थाईलैंड की कैसेट सर्ट जो कि यूनिवर्सिटी के द्वारा पाँच मई को लीडरशिप अवार्ड से नवाजा जाएगा, जो कि नवाजा गया है। यूनिवर्सिटी द्वारा एकेडमिक लीडरशिप 2018-19 के लिए डॉक्टर आकांक्षा का चयन इंडियन एजुकेटर्स की individual category international jury conference on multi Disciplinary Research and Application द्वारा वेदांत एकेडमिक्स बैंकॉक अवार्ड के लिए किया गया। तो यहाँ पे आपको ये पूरा जो कि पढ़ लीजिए, आपको याद रखना है इसके बारे में। तो यहाँ पे बहुत बार पूछा भी जाता है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आदि शंकराचार्य के प्रकटोत्सव दिवस एकात्मक पर्व के रूप में मनाया जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे आपको कब मनाया जा रहा है ये, तो उन उन्नीस मई, दस मई, नौ मई और ग्यारह मई। तो आदि शंकराचार्य के प्रकटोत्सव दिवस एकात्मक पर्व के रूप में कब मनाया जा रहा है? तो ये नौ मई को मनाया जा रहा है। कब? नौ मई को। ऑप्शन सी बिल्कुल आपका राइट आंसर है, नौ मई को मनाया जा रहा है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभिमन्यु ने ब्रिटेन में काउंसलर का चुनाव जीता है, वह कहाँ के है? तो वह कहाँ के हैं जिन्होंने ब्रिटेन में काउंसलर का चुनाव जीता है? अभिमन्यु इनका नाम है। भोपाल, नागदा, उज्जैन, जबलपुर। तो ये है नागदा के हैं। कहाँ के? नागदा के है ये अभिमन्यु, जिन्होंने ब्रिटेन में काउंसलर का चुनाव जीता है। तो चलिए यहाँ पे इनके बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा। नागदा रोहल खुर्द के अभिमन्यु सिंह ने ब्रिटेन शहर के किंगस्टन अपान हॉल में सिटी कौंसिल जो कि काउंसिल के चुनाव में जीत दर्ज की है। सात सौ सालों से भी पुरानी जनप्रतिनिधि जो कि की सभा में यहाँ उपलब्धि प्राप्त करने वाले वे पहले भारतीय। तो यहाँ पे आप देख लीजिए इनके बारे में, जो कि रोहल खुर्द से है, नागदा के अंतर्गत अभिमन्यु सिंह। चलिए नेक्स्ट आगे, किस शहर के लक्ष्य सिंह ने मॉडलिंग की रूबरू मिस्टर इंडिया प्रतियोगिता में रूबरू मिस्टर इंडिया टूरिज्म वर्ल्ड का खिताब जीता है? तो यहाँ पे देखिए आपको चार ऑप्शन मिले, राजगढ़, खरगोन, गुना, सागर। तो यहाँ पर राइट आंसर इसका रहेगा गुना। जी हाँ, गुना के जो लक्ष्य सिंह ने मॉडलिंग की रूबरू मिस्टर इंडिया प्रतियोगिता में रूबरू मिस्टर इंडिया टूरिज्म वर्ल्ड का खिताब जीता है। और इनके बारे में हम आगे देख लेते हैं। जी, लक्ष्य सिंह आईसीआईसीआई बैंक इंदौर में उप प्रबंधक के पद पर कार्यरत है। तो ये आईसीआईसीआई बैंक के इंदौर में जो कि उसके उप प्रबंधक पद के कार्यरत है। तो 30 अप्रैल को मुंबई में मुंबई के जुहू स्थित पाँच सितारा होटल प्रिंसेस में आयोजित मॉडलिंग की रूबरू मिस्टर इंडिया प्रतियोगिता में फाइनल में मुकाबला विभिन्न प्रांतों के अड़तीस प्रतियोगी के बीच था। तो यहाँ पर आप ये देख लीजिए थोड़ा सा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि किसने दिल्ली में ब्यूटी एक्सपो टैलेंट शो में अवार्ड जीता है? तो किसने जीता है ये अवार्ड? तो यहाँ पे देखिए रागिनी, भावना दास, हेमा, प्रियंका। तो राइट आंसर आपका रहेगा ऑप्शन डी प्रियंका, जो कि प्रियंका ने जी यहाँ पे देखिए रागिनी आपका राइट आंसर दे रखा है, भावना दास, हेमा और प्रियंका। तो यहाँ पे देखिए आपका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी रहेगा प्रियंका, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो प्रियंका इसका राइट आंसर रहेगा, जिसने जो कि दिल्ली में beauty expo talent show award जीता है। तो यहाँ पर आपका प्रियंका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। इनके बारे में हम देख लेते हैं आगे।
जी, उज्जैन से परफेक्ट लुक ब्यूटी केयर की मेकअप आर्टिस्ट प्रियंका सिंह परमार ने दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित ब्यूटी एक्सपो टैलेंट शो में हिस्सा लिया। प्रियंका को बॉलीवुड एक्ट्रेस रिमी सेन व टीवी एक्ट्रेस रागिनी खन्ना ने सम्मानित किया। तो यहाँ पर बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना है, क्योंकि राइट यहाँ पर रागिनी दे रखा है, बट राइट जो आंसर है वो प्रियंका है। कंफ्यूजन बिल्कुल भी ना होइए, आपका टेस्ट लेने के लिए ऐसा किया है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। कौन सी यूनिवर्सिटी को मॉडल यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलेगा? तो यहाँ पे देखिए आपका चार ऑप्शन दिए गए, Devi Ahilya university, BU university, Bhoj university, Makhanlal Chaturvedi university. तो जो मॉडल यूनिवर्सिटी का जो दर्जा मिलेगा वो मिलेगा देवी अहिल्या जो यूनिवर्सिटी है, इसको जो कि आपका मॉडल यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलेगा। तो ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है आपका। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। भगवान परशुराम की जन्मस्थली पर परशुराम जयंती पर पवित्र ब्रह्मकुंड के किनारे नवनिर्मित इक्यावन फीट ऊंची खड़ी शिव प्रतिमा का अनावरण किया गया। तो यहाँ पे देखिए आपको चार ऑप्शन मिले हैं, इसको कहाँ किया गया है? तो इसको किया गया है जानापाव, जो कि महू के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे जानापाव जो पहाड़ी है उस पर किया गया है। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देवराजन भारती के निर्देशन में telefilm help the poor student किस शहर में बनाई जाएगी? तो ये किस शहर में बनाई जाएगी? तो यहाँ पर ग्वालियर, इंदौर, उज्जैन, जबलपुर। तो ये ग्वालियर में बनाई जाएगी। कहाँ? ग्वालियर में ये बनाई जाएगी देवराजन भारती के निर्देशन में। Okay, help the help the poor student किस शहर में बनाई जाएगी? तो ग्वालियर आपका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार की पहल पर कहाँ जल्द ही आर्थो जो कि आर्थोपेडिक एक्सलेंस ऑफ इंस्टीट्यूट खुलने जा रहा है? तो केंद्र सरकार की जो पहल पे जो खुलने जा रहा है भोपाल में खुलने जा रहा है। कहाँ? भोपाल में ये खुलने जा रहा है। यहाँ पर आपको ये याद रखना है। इसके बारे में आईएमपी फैक्ट डिस्कस कर लेते हैं। तो हमीदिया अस्पताल परिसर में प्रस्तावित इस क्षेत्रीय संस्थान के लिए नई बिल्डिंग बनाई जाएगी जो मल्टी लेवल पार्किंग से जुड़ी होगी। इस नई इमारत को बनाने पर लगभग 45 करोड़ रुपए का खर्च अनुमानित है। तो यहाँ पर आपका जो कि भोपाल में बनाई जाएगी, जो कि हमीदिया अस्पताल परिसर में जो कि प्रस्तावित है, ये आर्थोपेडिक एक्सलेंस ऑफ इंस्टीट्यूट खुलने जा रहा है। नेक्स्ट, कहाँ पर आयोजित वर्ल्ड हेल्थ समिट में राजधानी भोपाल के शासकीय यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय के डॉक्टर सैयद मोहम्मद अब्बास जैदी ने देश का प्रतिनिधित्व किया है? तो यहाँ पे देखिए आपको चार ऑप्शन मिले हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका ईरान। ईरान में इन्होंने जो आयोजित हुई थी वर्ल्ड हेल्थ समिट राजधानी जो कि, तो वहाँ पे यह ईरान में हुई थी और इन्होंने जो कि प्रतिनिधित्व किया है जो कि आपका बुरानी जो कि शासकीय यूनानी जो चिकित्सा महाविद्यालय भोपाल का, इस, इसके जो कि डॉक्टर सैयद मोहम्मद अब्बास जैदी ने इसके जो कि प्रतिनिधित्व किया। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जबलपुर से सटे नौरादेही के जंगलों में से जो कि मैं कहाँ से चीते आएंगे? तो जो, जो नौरादेही है इसमें कहाँ से चीते आएंगे? तो यहाँ पे देखिए केन्या, नैरोबी, केन्या और नैरोबी इनमें से कोई नहीं। तो केन्या और नैरोबी दोनों में से यहाँ पे चीते आएंगे। तो यहाँ पे नौरादेही में आएंगे, केन्या और नैरोबी से दोनों जगहों से चीते आएंगे।
अफ्रीकी देशों में देशों केन्या और नैरोबी से चीते की दहाड़ अब मध्य प्रदेश के नौरादेही में जंगलों में सुनाई देगी। तो यहाँ पे देखिए यहाँ से चीते आएंगे। किस स्थान पर वाकणकर पर केंद्रित परमानेंट रॉक आर्ट गैलरी बनेगी? तो ये बनेगी आपके देखिए भोपाल, मुंबई, उज्जैन, दिल्ली। तो राइट आंसर है दिल्ली। दिल्ली में ये बनेगी। दिल्ली पर में दिल्ली जो कि दिल्ली में वाकणकर पर केंद्रित परमानेंट रॉक आर्ट गैलरी बनेगी। भीमबेटका की खोज करने वाले पुरातत्ववेत्ता डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर से जुड़े दस्तावेज, उनकी लिखी पांडुलिपियाँ अब इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र नई दिल्ली का हिस्सा होगी। वहां डॉक्टर वाकणकर पर केंद्रित परमानेंट रॉक आर्ट गैलरी तैयार की जा रही है। तो यहाँ पे आप देखिए दिल्ली में यह बनने वाली है, जो कि इंदिरा गांधी जो कि राष्ट्रीय कला केंद्र है उसमें। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। गोवा में आयोजित हुए culture carnival international festival and competition में शहर की कथक नृत्यांगना जो कि अर्चना बनर्जी को कथक गुरु अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे ये फैक्ट याद रखना है बिल्कुल, ओके, किसको? तो कि अर्चना बनर्जी को कथक गुरु अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, पुणे में हुए mister miss and Mrs West जो कि इंडिया फैशन शो में नेपाल लिमिटेड श्रमिक संघ के प्रधान सचिव मिलिंद किर जो कि किरंगे की बेटी नम्रता मिसेस वेस्ट इंडिया जो कि विंटर चुनी गई है। तो ये कौन चुनी गई? नम्रता जो कि चुना गया है। किरण की जो कि सचिव जो है वहाँ के प्रधान श्रमिक श्रमिक जो कि नेपाल लिमिटेड श्रमिक संघ के प्रधान सचिव मिलिंद किरंगे की बेटी Namrata Mrs West India winter चुनी गई। तो यहाँ पर आपको याद रखना जो कि पुणे में हुई थी। नेक्स्ट, डायलॉग इंडिया की ओर से दुबई में आयोजित समारोह में एमईटी यूनिवर्सिटी को कितने एकेडमिक अवार्ड पुरस्कार जो कि पुरस्कृत किया गया है? तो यहाँ पे देखिए आपको चार ऑप्शन यहाँ पे मिले, एक दो तीन पाँच। तो ये एकेडमिक जो पुरस्कार मिले वो तीन, बिल्कुल आपका राइट आंसर, तीन जो कि एकेडमिक पुरस्कार मिले हैं। ओके, डायलॉग इंडिया की ओर से दुबई में आयोजित समारोह में एमईटी यूनिवर्सिटी को जो एकेडमिक अवार्ड मिले वो तीन मिले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ए आई जी जी पी ए भोपाल में किस देश के छात्र इंटर्नशिप करेंगे? तो यहाँ पे देखिए जो कुवैत, दुबई, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका। ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। ए आई जी जी पी ए भोपाल में किस देश के छात्र इंटर्नशिप करेंगे? तो वो ऑस्ट्रेलिया के करेंगे। दिल्ली में पदस्थ ऑस्ट्रेलिया के डिप्टी कमिश्नर श्री रॉड हिटलन ने अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन एवं नीति विश्लेषण संस्थान जी ए आई जी जी पी ए भोपाल के महानिदेशक श्री आर परशुराम से मध्य प्रदेश की चुनौती और संभावनाओं पर चर्चा की। श्री परशुराम ने कहा है कि ऑस्ट्रेलिया के छात्र संस्थान में इंटर्नशिप अथवा रिसर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये अब जो कि अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन एवं नीति विश्लेषण संस्था जो कि भोपाल में स्थित है से इंटर्नशिप करेंगे ऑस्ट्रेलिया के छात्र।
किसको हराकर मध्य प्रदेश की टीम बनी वेस्ट जोन चैंपियन? तो किसको हराया है इसने जो वेस्ट जोन चैंपियनशिप बनी है मध्य प्रदेश की टीम? महाराष्ट्र, पंजाब, झारखंड और गोवा। तो राइट आंसर आपका रहेगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की टीम को हराकर मध्य प्रदेश की टीम वेस्ट जोन चैंपियन बनी है, तो महाराष्ट्र बिल्कुल आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के अगले चीफ जस्टिस कौन होंगे? तो यहाँ पे मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, बहुत बार पूछे जाते हैं इसमें के क्वेश्चन, तो यहाँ पे आपको ये बिल्कुल याद रखना है। मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के अगले चीफ जस्टिस कौन होंगे? तो यहाँ पे justice S K Seth, justice A Qureshi, justice S A Bobde Bobde, justice N V Ramana. तो यहाँ पे देखिए इसके जो अगले चीफ जस्टिस होंगे वो होंगे जस्टिस ए ए कुरैशी। जी हाँ, जस्टिस ए ए कुरैशी यहाँ पे इसके चीफ जस्टिस होंगे। और अभी जो चीफ जस्टिस है वो है आपके इसके पहले जस्टिस एस के सेठ। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है, इनके जो पहले हैं वो जस्टिस एस के सेठ है और नए जो आएंगे वो जस्टिस ए ए कुरैशी होंगे। तो अगले जो चीफ जस्टिस होंगे जस्टिस ए ए कुरैशी होंगे। गुजरात हाईकोर्ट के वरिष्ठ जज और वर्तमान में मुंबई में पदस्थ justice A A Qureshi Madhya Pradesh high court के अगले चीफ जस्टिस होंगे। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो कि Ranjan Gogoi, justice S A Bobde और जस्टिस एन वी रमन्ना की कॉलेजियम में जस्टिस कुरैशी से के नाम पर मोहर लगा दी है। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के वर्तमान चीफ जस्टिस एस के सेठ 9 जून 2019 को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। तो यहाँ पर आप याद रखिए 9 जून को ये हो रहे हैं। इसके बाद में जस्टिस ए ए कुरैशी यहाँ के चीफ जस्टिस होंगे अगले। चलिए आगे बढ़ते हैं। Malwa chamber of commerce and industry में जो कि में के प्रदेश सचिव कौन बने हैं? तो यहाँ पे देखिए जो Malwa chamber of commerce industry है इसके प्रदेश सचिव कौन बने हैं? तो यहाँ पे वरुण पोरवाल, कर्मवीर सज्जन सिंह और कुणाल पांडे। तो राइट आंसर आपका रहेगा वरुण पोरवाल। जी, वरुण पोरवाल जो है Malwa chamber of commerce and industry के जो कि सचिव बने हैं, प्रदेश सचिव। युवा उद्योगपति और पोरवाल ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री के प्रेसिडेंट वरुण जो कि Porwal Malwa Malwa chamber of commerce and industry के प्रदेश सचिव बन गए। वे अब तक के सबसे कम आयु के प्रदेश सचिव निर्वाचित हुए हैं। यह संस्था प्रदेश की सबसे प्रतिष्ठित व प्रमुख व्यापारी एवं औद्योगिक संस्था है। इससे पूरे प्रदेश में औद्योगिक उद्योगपति और व्यापारी जुड़े हुए। तो यहाँ पर आपको इनके बारे में ये याद रखना है इतना सा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कितने स्वर्ण के साथ मध्य प्रदेश ने राष्ट्रीय जूडो जो कि कूड़ो प्रतियोगिता जीती है? तो ये प्रतियोगिता जो जीती है वो मध्य प्रदेश ने जीती है। और कितने स्वर्ण के साथ जीती, पदक के साथ जीती, तो 41 बिल्कुल आपका राइट आंसर रहेगा जी। 41 जो कि पदक के स्वर्ण के साथ यह मध्य प्रदेश ने राष्ट्रीय कूड़ो जो कि प्रतियोगिता जीती है। तो यहाँ पे इकतालीस बिल्कुल राइट आंसर है। Koodo international federation of India द्वारा खंडाला में चार चार से ग्यारह मई के बीच आयोजित दसवीं सब जूनियर, जूनियर और सीनियर बालक बालिका प्रतियोगिता में 19 राज्यों के 1300 से अधिक खिलाड़ियों ने भाग लिया, जिसमें मध्य प्रदेश कूड़ो एसोसिएशन के खिलाड़ियों ने सर्वाधिक इकतालीस स्वर्ण, उन्नीस रजत एवं कांस्य चौबीस सहित कुल चौरासी पदकों पर कब्जा कर पहला स्थान प्राप्त किया है। मध्य प्रदेश के कूड़ो खिलाड़ियों ने पिछले वर्ष का अपना 28 स्वर्ण पदकों का रिकॉर्ड तोड़कर नया रिकॉर्ड 41 जो कि स्वर्ण पदक से बनाया है। तो देखिए मध्य प्रदेश का रिकॉर्ड मध्य प्रदेश ने तोड़ा, इसके तोड़ा है। इसके पहले 28 स्वर्ण पदक का रिकॉर्ड था उनके नाम, अब उन्होंने इकतालीस स्वर्ण पदक का बना दिया है। किसी भी टीम द्वारा जीते गए स्वर्ण पदकों का अभी तक यहाँ नया रिकॉर्ड है। इस जीत के साथ ही मध्य प्रदेश की टीम लगातार तीसरे साल प्रतियोगिता में ओवरऑल चैंपियन जो कि बनी है। प्रतियोगिता में दूसरे स्थान पर पंद्रह स्वर्ण पदकों के साथ संयुक्त रूप से गुजरात एवं राजस्थान की टीमें रही। तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र को मिला है जिसने कुल बारह स्वर्ण पदक जीते हैं। तो यहाँ पर आप याद रखिए कि मध्य प्रदेश ने कोडो जो प्रतियोगिता थी इसमें इकतालीस पदक जीते हैं और ये मध्य तीन साल से फर्स्ट पे चैंपियन रही है। नेक्स्ट, किसे इफ्को के नए डायरेक्टर चुना गया है? तो इफ्को के जो नए डायरेक्टर चुना गया है, ऑप्शन है आपके doctor Govind Singh, doctor Amit Singh Nirbhay, doctor Nirmay, doctor Sujit Kumar. तो यहाँ पे देखिए इसका राइट आंसर रहेगा डॉक्टर अमित सिंह जी। इफ्को के जो जो नए डायरेक्टर चुने गए डॉक्टर अमित सिंह को चुना गया है। आगे इनके बारे में हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। दिल्ली के अग्रणी सहकारी संस्था इफ्को का निर्वाचन सन जो कि संपन्न किया गया है। इसमें सहकारिता मंत्री डॉक्टर गोविंद सिंह के बेटे डॉक्टर अमित सिंह को डायरेक्टर चुना गया है। तो जो गोविंद सिंह है इनके बेटे हैं अमित सिंह, उनको जो कि डायरेक्टर चुना गया है इफ्को के नए हैं। नेक्स्ट, नई दिल्ली में होने वाली यूनेस्को की बैठक में भारत के 180 लोग प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। वहीं मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन की ओर से कितने शहरों को चुना गया है? ओके, तो यहाँ पे देखिए चार, पाँच, दस और एक, तो ये चुने गए चार शहरों को चुना गया है। कितने? चार शहरों को चुना गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्वालियर की नेशनल शूटर प्रियांशी गुप्ता ने इंटरनेशनल शूटिंग शूटिंग फेस्ट जो कि फेडरेशन की बी जज की परीक्षा उत्तीर्ण की। वे इस सफलता को हासिल करने वाले प्रदेश की कौन से नंबर की शूटर बन गई है? तो वो बनी है देखिए चौथे, पांचवी, पहली, दूसरी। तो दूसरे पहली आपका बिल्कुल आपका राइट आंसर रहेगा। ग्वालियर की जो नेशनल शूटर प्रियांशी गुप्ता ने इंटरनेशनल शूटिंग फेडरेशन की बी जज की परीक्षा उत्तीर्ण की है, इस सफलता को हासिल करने वाले प्रदेश की पहली जो कि शूटर बन गई है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। एनसीसी भोपाल ग्रुप के group commander brigadier Anil Hooda ने चार जो कि चार मध्य प्रदेश battalion four Madhya Pradesh battalion NCC का निरीक्षण किया। इस अवसर पर एनसीसी कैडेट जो कि कैडेट्स ने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया। तो यहाँ पर आपको याद रखिए किन्हें दिया है, ग्रुप कम एन जो कि एनसीसी भोपाल ग्रुप के कमांडर है ब्रिगेडियर अनिल हुड्डा को दिया है गार्ड ऑफ ऑनर। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य के प्रशांत धूमाल ने जीता मिस्टर एशिया खिताब? तो प्रशांत जो धूमाल है ये मध्य प्रदेश के है, तो यहाँ पे मध्य प्रदेश आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। और इन्होंने मिस्टर एशिया की जो खिताब है जीता है प्रशांत धूमाल ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, कौन सा शहर जल्द ही म्यूजियम सिटी के रूप में देश में अपनी पहचान बनाएगा? तो यहाँ पे जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन और भोपाल। तो जबलपुर है ये जल्द ही म्यूजियम सिटी के रूप में देश में अपनी पहचान बनाएगा। तो जबलपुर फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल आपका राइट आंसर है।
जी यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन है जबलपुर। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। मुंबई में आयोजित अभा जो कि पिक पिकल बॉल एसोसिएशन की नेशनल गवर्निंग काउंसिल एनसीसी की बैठक जो कि मैं मध्य प्रदेश किस व्यक्ति के जो कि महासचिव जो कि सह सचिव नियुक्त किया गया है, तो यहाँ किया गया है देखिए अशोक मोहनानी, मनीष राव, रजन जो कि रजत कंकर और बलवंत जो कि सलुंके। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर आपका रहेगा बलवंत सलुंके, जो इनको अभी सह सचिव नियुक्त किया गया है मुंबई में आयोजित जो हुई थी पिकल बॉल एसोसिएशन की नेशनल गवर्निंग काउंसिल की बैठक में। नेक्स्ट, किस शहर में जो कि किस शहर के जो कि मानिक बाग पैलेस पर रिसर्च करेंगे यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन के स्कॉलर? तो यहाँ पे देखिए यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन के जो स्कॉलर हैं मानिक बाग पैलेस पर रिसर्च करेंगे, तो किस शहर में? तो ये देखिए आपका बीना सागर, भोपाल, इंदौर, तो इंदौर में ये है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। मेट्रो सिटी में मतदान के आंकड़े में कौन सा शहर नंबर वन पर रहा है? तो यहाँ पे देखिए नंबर वन पे जो रहा है वो इंदौर रहा है, फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल राइट। मेट्रो सिटी मतदान के आंकड़े में कौन सा शहर नंबर वन पर रहा है? इंदौर रहा है। छिंदवाड़ा के तामिया की रहने वाली 27 वर्षीय भावना डेहरिया ने 22 मई को माउंट एवरेस्ट फतेह कर लिया। यह उपलब्धि हासिल करने वाले प्रदेश की कौन से नंबर की महिला है? तो यहाँ पे देखिए तीसरी, पहली, दूसरी और पांचवी, तो वहाँ प्रदेश की जो कि पहली महिला है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट फतेह किया है, 22 मई को किया है, 27 वर्षीय भावना जो कि छिंदवाड़ा तामिया की रहने वाली है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। एमजीएम मेडिकल कॉलेज कहाँ का पहला मेडिकल कॉलेज होगा जहाँ नया ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन विभाग खुलने जा रहा है? तो एमजीएम कॉलेज, तो यहाँ पे देखिए मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पंजाब और राजस्थान, तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा मध्य प्रदेश। एमजीएम जो कि कॉलेज है, कहाँ का जो कॉलेज है, मध्य प्रदेश का कॉलेज है जो जहाँ पर नया ट्रांसफ्यूजन मेडिकल विभाग खुलने जा रहा है। पूरे देश में पहली बार किस जिले में मतगणना का काम सिर्फ महिला कर्मचारियों द्वारा किया गया है? तो पूरे जो देश में सबसे पहली बार जो किया गया है, देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिले, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका रहेगा हरदा। हरदा जो शहर है देश में पहली बार किस जिले, जो कि देश में पहली बार हरदा जो कि जिले में मतगणना का काम सिर्फ महिला कर्मचारियों के द्वारा किया गया है, तो यहाँ पे आप याद रखें। स्मार्ट सिटी कंपनी के बायो मिथेनेशन प्लांट को ग्रीन एनर्जी अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो किसको? स्मार्ट सिटी कंपनी के बायो मिथेनेशन प्लांट को ग्रीन अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ग्रीन एनर्जी अवार्ड से। नेक्स्ट, सीहोर जिले के भोजनगर की मेघा परमार ने 22 मई को विश्व की सबसे ऊंची पहाड़ी माउंट एवरेस्ट समिट कंप्लीट करने में सफलता अर्जित की है। तो यहाँ पर आपका डायरेक्टली क्वेश्चन बनेगा, देख लेना एग्जाम में। सीहोर जिले के जो भोजनगर की मेघा परमार है, इससे क्वेश्चन आपका बनेगा कि, कि इन्होंने किस जो कि पहाड़ी को कंप्लीट किया है एवरेस्ट समिट की, तो यहाँ पे माउंट एवरेस्ट समिट कंप्लीट किया है, सफलता अर्जित की है उसमें।
चलिए नेक्स्ट, सिमरन बेहल ने चंडीगढ़ में हुए प्रिंसेस ऑफ इंडिया 2019 का खिताब जीत लिया है, वह कहाँ की है? तो यहाँ पर भोपाल, सीहोर, राजगढ़ में है। तो ये है आपकी भोपाल की। जी, सिमरन बेहल ने चंडीगढ़ में हुए प्रिंसेस ऑफ एशिया का जो कि इंडिया का 2019 का खिताब जीत लिया है, तो यह भोपाल की है। शिव शर्मा का 80 वर्ष की आयु में 22 मई को, जो कि 22 मई की शाम को निधन हो गया, वहाँ प्रसिद्ध थे। तो शिव जो शर्मा थे वह 80 वर्ष की आयु में निधन हुआ 22 मई शाम को। वह प्रसिद्ध क्या थे? लेखक, हास्य कलाकार, व्यंग्यकार, नाटककार। तो ये थे आपके व्यंग्यकार। जी हाँ, शिव सर जो शिव शर्मा थे व्यंग्यकार थे। नेक्स्ट, लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण और महिला बाल विकास विभाग के तत्वाधान में 10 जून से 20 जुलाई तक प्रदेश में कौन सा अभियान संचालित किया जाएगा? तो एकता दस्तक घर घर स्वस्थ खुशी। तो यहाँ पर देखिए ये जो 10 जून से 10 जुलाई 20 जुलाई तक जो प्रदेश में अभियान संचालित किया जाएगा लोक स्वास्थ्य परिवार कल्याण महिला बाल विकास विभाग के तत्वाधान से, वो दस्तक जो अभियान है वो चलाया जाएगा। तो यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, दस्तक। नेक्स्ट, इको ग्रीन कंपनी ने किस जिले के केदारपुर में ढाई करोड़ रुपए खर्च कर प्रदेश का पहला एसिनरेटर जो कि स्थापित किया है? तो यहाँ पे आपको देखना होगा। चलिए चार ऑप्शन आपको मिले, भोपाल, जबलपुर, बैतूल, ग्वालियर। राइट आंसर आपका रहेगा ग्वालियर। ग्वालियर इको ग्रीन कंपनी ने ग्वालियर जिले के केदारपुर में ढाई करोड़ रुपए खर्च कर प्रदेश का पहला एसिनरेटर स्थापित किया है, तो ग्वालियर आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट, ग्वालियर के ओजस सिंह ने कहाँ पर जो कि खेली गई दो दिवसीय ऑल इंडिया ओपन रैपिड शतरंज टूर्नामेंट में विजेता बनकर शहर का नाम रोशन किया है? तो ये खेली गई थी आपकी जी महाराष्ट्र में खेली गई थी। कहाँ पे? महाराष्ट्र में खेली गई थी। कौन सा हवाई अड्डा को मध्य प्रदेश के पहले अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का दर्जा प्राप्त हो गया है? तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखिए मिले हैं, राजा भोज विमानतल, जबलपुर हवाई अड्डा, देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा, ग्वालियर हवाई अड्डा। तो जो आपका देखिए यहाँ पे देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा है, इसको जो कि अब पहला जो कि अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का दर्जा प्राप्त हो गया है मध्य प्रदेश के पहले अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है। किसकी जीवन यात्रा पर आधारित इंटरनेशनल पार्क सांची स्तूप की पहाड़ी के नीचे तैयार हो रहा है? तो यहाँ पे आपको देखिए जो बुद्ध है इनके जो कि जीवन यात्रा पर आधारित इंटरनेशनल फास्ट जो कि पार्क जो कि और सांची स्तूप की पहाड़ी के नीचे तैयार हो रहे है, बुद्ध आपका बिल्कुल राइट आंसर है। तो यहाँ पे देखिए जीके का जो जितने भी पॉइंट थे मई माह 2019 के वो पूरे हमने कंप्लीट कर लिए हैं, एक एक पॉइंट इनका कंप्लीट कर लिए। यहाँ से अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया तो कोई भी पॉइंट आपका बाहर नहीं जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। एंड वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ मिलेंगे आपको स्टडी से रिलेटेड ढेर सारे ऐसे ही वीडियो। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।